सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज के वीडियो में हम यहाँ पे कंपैरिजन करने वाले FREE FIRE की तीन टॉप सबसे बेस्ट शॉटगन का। तो गाइस इन शॉटगन के हम डैमेज, RELOAD TEST और यहाँ पे एक्यूरेसी के आधार पर तय करेंगे कि इन तीनों शॉटगन में से कौन सी शॉटगन सबसे बेस्ट है। अभी जो नई आई है M A G seven, Mag seven इसको बोल सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी शॉटगन है। तो देखने वाली बात होगी इन तीनों के शॉटगन के जो एट्रीब्यूट्स हैं इनके आधार पर इन तीनों में सबसे बेस्ट शॉटगन कौन सी है। तो गाइस सबसे पहले अपन RELOAD TEST करने वाले हैं यहाँ पे मैग सेवन का, यहाँ पे बोल सकते हैं एम ए जी सेवन का। सबसे पहले यहाँ पे पूरी गन को खाली कर देते हैं, देन इसके अंदर जब तक एमओ आएगा तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है वो इसका RELOAD TEST आ जाएगा। बोल सकते हैं कि RELOAD होने में इतना ज़्यादा टाइम लेती है। तो गाइस यहाँ पे टू पॉइंट थ्री सेकंड का जो टाइम लेती है यहाँ पे मैग सेवन RELOAD होने में। तो बाकी गन का भी डिफरेंस देख लेते हैं, देन ओवरऑल स्टैंडिंग निकाल के अपन एक बेस्ट शॉटगन। सो गाइस अगली गन है अपने पास यहाँ पे एम अठारह सिट्यासी या फिर बोल सकते हैं दो नली वाली शॉटगन। सो गाइस इसका टेस्ट करने पे यहाँ पे रिजल्ट आता है टू पॉइंट टू सेकंड, तो यानी कि पिछली वाली जो शॉटगन थी एम ए जी सेवन उससे जीरो पॉइंट वन सेकंड का डिफरेंस है यहाँ पे। हालांकि इस डिफरेंस जो है काफी ज्यादा कम है, बट अगली शॉटगन अपने पास आने वाले हैं यहाँ पे, यहाँ पे एम टेन फोर्टी जो कि बहुत ही अच्छी शॉटगन है। तो गाइस उसका भी RELOAD TEST अपन यहाँ पे निकाल लेते हैं। सो गाइस एम टेन फोर्टी का यहाँ पे RELOAD TEST यहाँ पे बोल सकते हैं RELOAD टाइम आ रहा है थ्री पॉइंट सिक्स सेकंड, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है यहाँ पे डिफरेंस में एम अठारह सिट्यासी या फिर मैग सेवन से। तो ये गन सबसे ज़्यादा टाइम यहाँ पे लेती है। ओवरऑल स्टैंडिंग में आप लोगों को बता देता हूँ। सो गाइस बात करते हैं यहाँ पे एम ए जी सेवन यहाँ पे बोल सकते हैं कि मैग सेवन के DAMAGE TEST की। तो ये गन काफी ज्यादा ओपी है, बट बात करें यहाँ पे बिना हेलमेट वेस्ट के ये जो गन मारती है हेडशॉट एक सौ दस का। हालांकि हेडशॉट काफी अच्छा है एक सौ दस का, बट यहाँ पे तीन ही गोली इसके अंदर से निकलती है, जिसमें से एक तो है एक्यूरेसी के कारण कहीं ना कहीं वेस्ट हो जाती है, बट दो गोली यहाँ पे एक सौ दस, एक सौ दस की पड़ती है। तो बोल सकते हैं कि एक शॉट के अंदर बंदे को ये इजीली नॉकआउट कर सकती है अगर आपका पूरा जो एम है बंदे के सर के ऊपर है। बट यहाँ पे बात करें बॉडी शॉट की तो दस सॉरी पंद्रह से बीस का डैमेज देती है बंदे को बिना हेलमेट वेस्ट के साथ बॉडी शॉट। अब बंदे को अपन पहना देते हैं ऐसे हेलमेट वेस्ट, देन चेकआउट करते हैं भाई ये जो गन है अपनी जो पावर है उसको कंटिन्यू रख पाती है रख पाती है। यहाँ पे देख सकते हो गाइस मैं इसको पहना रहा हूँ यहाँ पे लेवल थ्री का हेलमेट और साथ में लेवल थ्री का वेस्ट। देन अब उसी दूरी से अपन यहाँ पे इसको हेडशॉट मार के देखते हैं कि कितने नंबर यहाँ पे हेडशॉट के अपने को देखने को मिलते हैं। बट यहाँ पे अब हेड के ऊपर एम सेट कर लिया है और पहला फायर यहाँ पे फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन के दो हेडशॉट यहाँ पे लग रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि अगर आप लॉन्ग रेंज से इस गन से हेडशॉट मारते हो तो कहीं ना कहीं आपको डैमेज में कमी देखने को मिलती है। बट यहाँ पे अगर बात करें बॉडी शॉट की तो दस से पंद्रह का बॉडी शॉट अपने को देखने को मिल रहा है। उनके बीच में कहीं ना कहीं अंक जो है छोटे या फिर बड़े होते जा रहे हैं, वो आपकी जो मूवमेंट के ऊपर होंगे। बट स्टिल अगर आप खड़े रह के मारते हो तो दस से पंद्रह का यहाँ पे बॉडी शॉट लगता है विथ हेलमेट वेस्ट के साथ। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं गाइस ओवरऑल स्टैंडिंग की, तो आप लोग यहाँ पे ओवरऑल स्टैंडिंग देख सकते हो।
सो भाई लोग यहाँ पे अब हम DAMAGE TEST करने वाले हैं। यहाँ पे एम अठारह सित्यासी का बोल सकते हैं दो नली वाली शॉटगन, जो कि यहाँ पे बिना हेलमेट वेस्ट गाइस 88 का डैमेज मारती है। और स्पेशली इस गन को बोल सकते हैं कि वन शॉट किंग, मतलब बोल सकते हैं गाइस, क्योंकि यहाँ पे एक बार अगर इसका जो एम है वो हेड के ऊपर लग गया पूरा तो 100% बंदा के पास लेवल 3 का हेलमेट हो या फिर 2 का हो या हेलमेट ही ना हो, उसका खोपड़ा जरूर फूटेगा, क्योंकि ये वाली गन जो है एक साथ जो फायर करती है इसकी सारी बॉडी जो है हेड पे जाके लगती है। बात करें इसके बॉडी शॉट की तो यहाँ पे सात से सॉरी बारह से सोलह का यहाँ पे बॉडी शॉट मारती है। हेलमेट वेस्ट के साथ यहाँ पे हेड मारती है यहाँ पे फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का, और बॉडी शॉट जो है यहाँ पे मारती है 7 से 12 का, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि इसके अंदर से एक बार में बहुत ज़्यादा बुलेट्स निकलती है, बहुत ज़्यादा डैमेज देती है, गन काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो अब यहाँ पे इसकी ओवरऑल स्टैंडिंग देख लेते हैं कि भाई किस तरीके से ये सारे जो मारती है, ठीक है। जैसे तो भाई लोग बात करें यहाँ पे एम टेन फोर्टी के यहाँ पे DAMAGE TEST के, यहाँ पे बोल सकते हैं इसको लंबी लंबी नली वाली शॉटगन बोलते हैं इसको ज़्यादातर बंदे। तो यहाँ पे 93 का जो हेडशॉट मारती है बिना हेलमेट के, और वहीं बात करें यहाँ पे बॉडी शॉट की तो यहाँ पे मारती है 12 से 17 का यहाँ पे बॉडी शॉट मारती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। बाकी गन का भी लगभग सेम टू सेम ही है, बट इस गन की खासियत है भाई ये जो इसकी जो स्किन है अगर उनको लेकर चलाते हैं तो ये बन, जो गन है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाती है। अब यहाँ पे इस बंदे को लगा देते हैं हेलमेट और वेस्ट, यहाँ पे लेवल 3 का हेलमेट है और यहाँ पे बॉडी मारती है 40-40 का, और इसके अंदर बहुत सारी एक बार बुलेट्स निकलती है, ईजिली बंदे को लेवल 3 के हेलमेट के साथ भी नॉकआउट निकाल सकती है। बॉडी शॉट मारते हैं यहाँ पे 5 से 12 का, तो ये गन भी काफ़ी अच्छी। बात करें तीनों गन का डैमेज काफ़ी अच्छा है। बात करते हैं यहाँ पे एक्यूरेसी की। सो गाइस बात करें यहाँ पे एम अठारह सौ सत्तासी के ACCURACY TEST की, तो इस गन की एक्यूरेसी सबसे ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इसके अंदर से सिर्फ दो ही गोले निकलते हैं, तो ऐसे में रिक्वायल होने के चांसेस नहीं होते हैं। देखो रिक्वायल होती है यहाँ पे जो आपका एम होता है उसके लगातार फायर होने से जो, जो सर्कल होता है वो बड़ा होता है, उससे आपकी गन जो है रिक्वायल मारती है, जिससे उसकी एक्यूरेसी गड़बड़ा जाती है। बट इस गन के अंदर इतना टाइम नहीं मिलता कि उसका जो एम होता है उसका जो सर्कल होता है वो बड़ा हो, क्योंकि ये दो ही फायर करती है। तो ऐसे में इसकी एक्यूरेसी जो है सबसे ज़्यादा अच्छी है। और सबसे अच्छी बात है कि अगर आप स्टिल एक जगह पर रहकर इस गन से फायर करते हो तो इनको बोल सकते हो भाई एक्यूरेसी इंटू 100, क्योंकि उस टाइम से इसकी गोली बहुत ही कम रिक्वायल मारती है। तो ऐसे में एक्यूरेसी के मामले में इस गन का शायद ही कोई तोड़ होगा शॉर्ट रेंज के मामले के मुकाबले में। तो गाइस ये एक्यूरेसी में सबसे बेस्ट गन है। सो गाइस बात करें यहाँ पे एम टेन फोर्टी के ACCURACY TEST की, तो ये गन एक बार में 6 राउंड फायर करती है और कंटिन्यूसली अगर इससे फायर करते जाए तो इसका जो एम का जो राउंड होता है या फिर बोल सकते हैं जो शेप होता है वो काफ़ी बड़ा हो जाता है, और ऐसे में जितना बड़ा एम का साइज होता है उसका जो एक्यूरेसी उतना ही बिगड़ता जाता है। तो ऐसे हम बोल सकते हैं कि एम टेन फोर्टी की एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है एम अठारह सत्तासी के मुकाबले। अगर, अब जो है हम चलते हैं नई वाली जो एम ए जी सेवन है, अभी मैक्स सेवन इसको बोल सकते हैं, इसका एक्यूरेसी ACCURACY TEST करें तो ये गन एक बार में आठ राउंड फायर करती है। और ऐसे में इसकी एक अच्छी बात है कि ये जितना फायर करती है उसका रेट ऑफ फायर बहुत ही अच्छा है। ऐसे में जो एम है वो धीरे धीरे ऊपर बढ़ा होता है एम टेन फोर्टी के मुकाबले। तो ऐसे में इसका जो एक्यूरेसी है वो अच्छा है यहाँ पे एम टेन फोर्टी से, और सबसे अच्छा है यहाँ पे एम अठारह सत्तासी है का। तो बाकी जितने भी मैंने जो यहाँ पे अपने इसके कंपेरिजन किए उन सभी का अगर एक साथ यहाँ पे जो मिश्रण करे और सबसे बेस्ट गन निकाले यहाँ पे तो एम अठारह सत्तासी है, क्योंकि डैमेज अच्छा है, रेंज अच्छी है, रेट ऑफ फायर अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। दूसरे नंबर पर आती है एम ए जी सेवन, क्योंकि रेट ऑफ फायर अच्छा है और साथ साथ डैमेज भी अच्छा है। और थर्ड नंबर पे यहाँ पे आती है एम टेन फोर्टी। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही।